Hello everyone, welcome to our channel. Guys, यहां पर आप सभी के लिए एक शानदार वैकेंसी का अपडेट है। क्या है अपडेट, ध्यान से सुनिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। गाइस, यहां पर यह नोटिफिकेशन है उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन का। ध्यान से देखिएगा, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन, ग्राम्य विकास विभाग, उत्तर प्रदेश। ठीक है, पदों की आवश्यकता की अगर हम बात करें, किन किन पदों के लिए भर्ती जारी की गई है, रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन इशू किया गया है, इसके बारे में हम आपसे बात करेंगे। ठीक है, चलिए अब बात आती है इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट के तहत फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन में पहला पोस्ट सीनियर टेक्निकल या एक्सपर्ट क्रॉप हस्बेंड्री के लिए पचहत्तर हजार सैलरी रहेगी, स्टेट हेडक्वार्टर लखनऊ में पोस्टिंग मिलेगा। दूसरा post technical expert value addition processing और एग्रीकल्चर मार्केटिंग पैंतालीस हजार सैलरी रहेगी, स्टेट हेडक्वार्टर लखनऊ में। नेक्स्ट है टेक्निकल एक्सपर्ट सोशल मोबिलाइजेशन पैंतालीस हजार salary, state headquarter Lucknow. Technical expert law and account पैंतालीस हजार salary, state headquarter Lucknow. Technical expert IT और मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम पैंतालीस हजार salary, state headquarter Lucknow. Next आता है क्लस्टर लेवल का पोजीशन। क्लस्टर लेवल में देखेंगे तो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर देखेंगे आप अलग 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 डिस्ट्रिक्ट के अलग अलग ब्लॉक में कहां पे सीईओ की टोटल पोस्ट अगर मैं बात करूं तो उन्नीस जिले के उन्नीस जिले के उन्नीस ब्लॉक में, ध्यान रखिएगा उन्नीस जिलों के उन्नीस ब्लॉक में अलीगढ़, बहराइच, बांदा, बस्ती, हमीरपुर, गोरखपुर, जलायु, खेड़ी, प्रयागराज, सुल्तानपुर, आगरा, बस्ती, चंदौली और देवरिया, ये कुल जिलों में अगर हम बात करें, इन सभी जिलों में उन्नीस ब्लॉक का ब्लॉक है आपका तापल, मिहिनपुरा, उसके अलावा बड़ोखर खुर्द, नारायणी, बनकैटी, उसके बाद फिर मस्करा, समेरपुर, पाली, पिपराइच, कोच, और उसके बाद फिर निघासन, कोरांव, उसके बाद फिर धनपतगंज, लामभुआ, बरौली, ये सारे के सारे आपके ब्लॉक हैं जहां पे क्लस्टर हेड की रिक्वायरमेंट है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर की। सैलरी रहेगी आपकी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। हर एक ब्लॉक में एक चीफ एग्जीक्यूटिव मुख्य कार्यपालन अधिकारी की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन है। ठीक है, यहां पर अगर आप देखेंगे तो नेक्स्ट आपका आता है पच्चीस में से, यहां देखेंगे आप वाराणसी, सोनभद्र, इन सब में दूधी, खदौड़ा, नगर सिटी, अराइल, ठीक है, इन सभी जगहों पर अलग अलग आपका क्लस्टर हेड की रिक्वायरमेंट है। क्लियर रहेगा। नेक्स्ट आता है अकाउंटेंट पोस्ट। नेक्स्ट आता है आपका अकाउंटेंट पोस्ट, दस हजार रुपए सैलरी रहेगी। टोटल अगर हम आपसे बात करें तो पच्चीस पोस्ट है अकाउंटेंट का throughout the UP, throughout the UP, Chandauli, Basti, Agra, Sultanpur, उसके बाद फिर खेड़ी, जलायु, मिर्जापुर, वाराणसी, ये सभी जिलों में अलग अलग ब्लॉक लेवल पे अकाउंट ऑफिसर का रिक्वायरमेंट है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट, अप्लाई कब से कब तक करेंगे? तीन नवंबर से एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट रखा गया है सेकेंड ऑफ दिसंबर। तीन नवंबर से लेकर के सेकेंड दिसंबर तक आप यहां पे अप्लाई कर सकते हैं। W W dot sams.co.in पर। क्लियर रहेगा, sams.co.in पर जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर? तो गाइज मिस मत कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि यहां पर एक बैक सपोर्ट बनाया जा सकता है जॉब से, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर? अब बारी आती है यहां पे educational qualification. तो सीनियर टेक्निकल या टेक्निकल एक्सपर्ट की अगर हम बात करें तो पोस्ट ग्रेजुएट एग्रीकल्चर में रिक्वायर्ड है सेवन ईयर experience के साथ। टेक्निकल एक्सपर्ट के लिए एमबीए रिक्वायर्ड है, इसके साथ साथ आपका फाइव इयर्स का यहां पर experience होना जरूरी है। Technical expert social mobilisation, rural development में आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए फाइव ईयर experience के साथ। लॉ और अकाउंट के लिए एमकॉम होना चाहिए फाइव इयर्स के साथ, ठीक है, ध्यान रखेंगे एमकॉम विद फाइव इयर्स या सीए अगर है तो थ्री इयर्स experience के साथ। नेक्स्ट है आपका टेक्निकल एक्सपर्ट आईटी, एमबीए होना चाहिए, ध्यान रखिएगा एमबीए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या फिर आपका एमसीए आईटी होना चाहिए फाइव ईयर experience के साथ। सीईओ की अगर हम बात करें, chief executive officer, post graduate होना चाहिए एग्रीकल्चर में या फिर एमबीए एग्रीकल्चर बिजनेस, कोई भी यहाँ पे experience की रिक्वायरमेंट नहीं है। अकाउंटेंट के लिए कोई भी बीकॉम बीकॉम वाले अप्लाई कर सकते हैं, बशर्ते कि यहाँ पे टैली और अकाउंटिंग का नॉलेज होना चाहिए। क्लियर रहेगा? तो गाइज ये था आपका Uttar Pradesh State Livelihood Mission का, ध्यान रखेंगे Uttar Pradesh State Livelihood Rural Mission का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन का अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपकी क्वालिफिकेशन यहां पे रिक्रूटमेंट की अगर हम बात करें तो रिक्रूटमेंट के क्राइटेरिया को मैच कर रहा है तो आप बिल्कुल अप्लाई कीजिएगा। लास्ट डेट याद रखेंगे तीन नवंबर से एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, दो दिसंबर इसका लास्ट डेट रखा गया है। ओके, तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द। Thank you so much.